आज का टॉपिक है शराबें, अल्कोहली पेय। अल्कोहली पेय इसे कहा जाता है क्योंकि इसमें अल्कोहल की मात्रा के अनुसार अलग अलग प्रकार की शराबें बनाई जाती हैं। विभिन्न प्रकार के अल्कोहली पेय बनाने में भिन्न भिन्न पदार्थों का उपयोग किया जाता है और इनमें अलग अलग रंग तथा सुगंधित पदार्थ मिलाए जाते हैं। इन पदार्थों को निम्न दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला आसुत मतलब डिस्टिल्ड और दूसरा अनासुत मतलब अनडिस्टिल्ड। अब हम लोग पहले डिस्टिल्ड आसुत को पढ़ेंगे। ये अनासुत शराबों के आसवन से प्राप्त की जाती है। प्राप्त वाष्पों को ठंडा करके संघनित कर लेते हैं और इनमें अल्कोहल की प्रतिशत मात्रा 35 से 40 परसेंट तक होती है। कुछ मुख्य आसुत शराबें निम्न हैं, जैसे विस्की, सभी ने सुना होगा। इसका उद्गम जो होता है जौ से होता है और अल्कोहल की मात्रा इसमें 40 से 50 परसेंट तक होती है। दूसरा ब्रांडी, इसका उद्गम अंगूर और सेब से होता है और इसमें अल्कोहल की मात्रा 40 से 50 परसेंट तक होती है। तीसरा नाम सुना होगा रम, इसका उद्गम सीरा से होता है और इसमें अल्कोहल की प्रतिशत मात्रा 40 से 55 परसेंट तक होती है। अगला जिन, इसे मक्का और जौ से बनाते हैं और इसमें अल्कोहल की मात्रा 30 से 40 प्रतिशत तक होती है। अब हम पढ़ेंगे अनासुत अनडिस्टिल्ड। ये फलों के रस अथवा अनाजों के किण्वन से प्राप्त की जाती हैं। इनमें अल्कोहल की मात्रा लगभग 3 से 15 प्रतिशत होती है। किण्वन द्रव को छानकर और रंग तथा सुगंध वाले पदार्थ मिलाकर इनको प्राप्त कर लेते हैं। इनकी बारे में कुछ पढ़ते हैं, ये कौन-कौन सी हैं, जैसे बियर, ये जौ से उत्पन्न होती है और इसमें अल्कोहल की प्रतिशत मात्रा 3 से 15 प्रतिशत तक होती है। एक और है वाइन, ये अंगूर से उत्पन्न होती है और इसमें अल्कोहल की प्रतिशत मात्रा 8 से 10 प्रतिशत तक होती है। अगली है साइडर, इसका उद्गम सेब से होता है। इसमें अल्कोहल की प्रतिशत मात्रा 3 से 6 प्रतिशत तक होती है। एक और है सेरी, इसे भी अंगूर से ही बनाते हैं। इसमें अल्कोहल की प्रतिशत मात्रा 18 से 24 प्रतिशत होती है। और अनासुत का एक भाग और है पोर्ट, इसे भी अंगूर से बनाते हैं और इसमें अल्कोहल की प्रतिशत मात्रा 15 से 24 प्रतिशत तक होती है। तो अब आप समझ गए होंगे कि आसुत और अनासुत के अनुसार अलग-अलग शराब होती है। सभी शराबों में अल्कोहल की मात्रा एक समान नहीं होती है।